हेलो एवरीवन, जैसे कि आप सभी को पता है आज HTET level 2 का एग्ज़ाम हुआ है। उसी के रिगार्डिंग हम आज हम Tgt science के पेपर के बारे में डिस्कस करेंगे और Tgt science में बायोलॉजी पेपर के बारे में हम डिस्कशन करेंगे और उसके आंसर की देखेंगे कि कितने क्वेश्चन आए हैं, क्या पेपर का लेवल है, इस तरीके से हम देखते हैं। हम सिर्फ बायो का ही क्वेश्चन देखेंगे, बायोलॉजी वाला portion. Question number 94, the chief producer in oceans. पूछा गया है कि महासागर में मुख्य उत्पादक क्या है। इसका करेक्ट आंसर है सेकंड, डायटम्स। क्या है इसका? डायटम्स। हम सिर्फ बायो का ही पोर्शन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 108, the scientist who first explain that cell divide and new cell are form from pre existing cells is. इसका सेकंड रोडोल्फ विर्चो, रोडोल्फ विर्चो। ये जो क्वेश्चन है मैंने जो पीडीएफ अपलोड की थी उसी से है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, पहले ही पेज से थी, cell the unit of life. Which of the following species is critically endangered reptiles in India? इसका है घड़ियाल। क्वेश्चन नंबर 117, बायोल्यूमिनेसेंस अकर्स इन, जैव प्रदीप्ति पाई जाती है Coelenterata and Ctenophora, Ctenophora and Porifera, Porifera and Coelenterata, all option are right. देखो जनरली जो बायोल्यूमिनेसेंस होते हैं वो जितने भी एनिमल्स हैं टीनोफोरा फाइलम के उससे बिलोंग्स करते हैं, लेकिन टीनोफोरा के साथ इसमें एक दूसरा भी फाइलम है। तो पहले क्या है, टीनोफोरा सीलेंट्रेटा एक दूसरे से रिलेटेड है, तो इसका रहेगा फर्स्ट करेक्ट, पोरीफेरा में नहीं होता है। Lichens are very good pollution indicator, they are made up of prions and alga, fungi and prions. ये भी मैंने जो अपलोड किया था पीडीएफ चैनल पे उसमें था। लाइकन्स एसोसिएशन होता है फंगस का और एल्गा का, तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा थर्ड। फाइकोबाइंट एल्गा होता है एंड माइकोबाइंट होता है fungus association.
इसके बाद है the wall of alimentary canal possesses four layer, which of the following is the correct sequence. Sequence बताना है हमें कौन सा करेक्ट है। म्यूकेसा, मल्करिस, मस्कुलरिस, सबम्यूकेसा, सीरोसा गलत, ये गलत है। सीरोसा, मस्कुलरिस, सबम्यूकोसा, म्यूकोसा ये भी गलत है। थर्ड देखते हैं, submucosa, mucosa, muscularis, serosa, outer most serosa, उसके बाद मस्कुलरिस, उसके बाद म्यूकोसा, इनर मोस्ट होती है सबम्यूकोसा। तो करेक्ट आंसर थर्ड रहेगा इसका। The offspring produce after asexual reproduction are, देखो जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो यूनिपेरेंटल होता है, उसमें सिर्फ एक ही पेरेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। इसमें ना कोई गैमेट बनते हैं, ना ही कोई दो पार्टनर की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए जो भी ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होती हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से वो मॉर्फोलॉजिकली एंड जेनेटिकली बिल्कुल सेम होती है, एक दूसरे की क्लोन होती है। तो ओनली मॉर्फोलॉजी सेम नहीं, मॉर्फोलॉजी के साथ उसका जेनेटिक्स भी सेम रहता है। ओनली जेनेटिकली सेम नहीं, ये भी ठीक नहीं है। Third morphology and genetically same, third ठीक है। वो मॉर्फोलॉजिकली मतलब बाहर से दिखने में भी एक जैसे रहेंगे और उनका जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन इंटरनली जो होता है वो भी सेम रहेगा। तो third is correct. One of the following is hormone secreted by heart, ये भी मैंने जो पीडीएफ अपलोड की थी उसमें था। चैनल पे जो भी वीडियो मैंने अपलोड की हैं उन सब में मोस्टली क्वेश्चन इसमें से आए हुए हैं। Atrial natriuretic factor A N F बोला जाता है जिसे, ये किससे सिक्रेट होता है, रिलीज होता है हार्ट से, ठीक है। Which of these phylum possess close circulatory system, ये भी जो मैंने वीडियो अपलोड की थी ये भी डायरेक्ट उसी में से, डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन है। अगर किसी ने पढ़ा हो जो मैंने लगभग दो घंटे की एक वीडियो अपलोड की है, सारा पेपर वहीं से है, सिर्फ एक दो क्वेश्चन को छोड़ के, ठीक है। इसमें है पूछा गया है क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम किस में होता है, एनालिड्स में, आर्थ्रोपोड में नहीं होता, मोलस्का में नहीं होता, यहाँ पे कैसा होता है, ओपन होता है। तो करेक्ट आंसर क्या रहेगा, annelids. Which of the following statement, नहीं ये नहीं है। एक सौ पैंतालीस, which one of these is excretory excitatory sorry excitatory neurotransmitter. देखो एक दो टाइप्स के न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं, एक एक्साइटेटरी, एक होता है इनहिबिटरी। इनहिबिटरी होता है जिनका नेगेटिव इंपैक्ट होता है, जो किसी चीज़ को इनहिबिट करे, किसी के फंक्शन को इनहिबिट करे। लेकिन हमसे क्या पूछा गया है, एक्साइटेटरी। तो इसमें ग्लाइसिन, डोपामाइन, एसिटोकोलाइन, गाबा।
तो इसका ग्लाइसिन ये भी नहीं है, डोपामाइन नहीं है, थर्ड करेक्ट है, एसिटोकोलिन। क्या है? एसिटोकोलिन। गाबा भी कैसा है? इनहिबिटरी है। ये भी उस वीडियो में था। The process of release of sperm from seminiferous tubules is known ejaculation, बिल्कुल गलत। स्पर्मेटोजेनेसिस नहीं, स्पर्म बनने की प्रोसेस को स्पर्मेटोजेनेसिस कहते हैं। स्पर्मियोजेनेसिस नहीं, स्पर्म बनने की प्रोसेस को स्पर्मियोजेनेसिस कहते हैं। स्पर्मिएशन, तो इसका करेक्ट क्या रहेगा? फोर, स्पर्मिएशन, ये भी उसमें था, spermiation. What are the primary lymphoid organ in the body, ये भी उस वीडियो में था, अगर किसी ने वो वीडियो देखी हो तो ये भी डायरेक्ट था, जितने भी क्वेश्चन है डायरेक्ट उसी में से थे। इसमें पूछा है कि कौन से प्राइमरी लिम्फोइड होते हैं, बोन मैरो और थाइमस होते हैं प्राइमरी, बाकी सब क्या है? Secondary. Spleen lymphoid secondary, tonsil secondary, bone marrow and thymus, ये क्या है हमारा primary, bone marrow and thymus. Which of the following statement are correct? House fly have sponging type of mouth part, बिल्कुल सही है। Honey bee having biting type गलत है, कॉकरोच के अंदर होता है biting and chewing type. Butterfly have siphoning type, ये बिल्कुल ठीक है। Cockroach have chewing and lapping type बिल्कुल गलत है। तो करेक्ट कौन सा है? वन एंड थर्ड, तो वन एंड थर्ड देखो तो इसका करेक्ट रहेगा one and third second. Which of the following statement is correct? नहीं, ये नहीं है। देखो इसमें जो अभी हमारे पास क्वेश्चन है, जो हमारे पास पेपर मिला है, इसमें कुछ क्वेश्चन छूटे हुए हैं जो इसमें पूरा पेपर नहीं मिला है। जैसे ही मेरे पास पूरा पेपर आएगा तो मैं दोबारा से ये पूरा पेपर दोबारा से अपलोड कर दूंगा विद आंसर की। अगर इसका सॉल्यूशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बताइए, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका पूरा सॉल्यूशन बायोलॉजी पोर्शन का पूरा बता दूंगा, कहाँ से है कैसे है। अगर हम लेवल की बात करें, अभी तक देखो बहुत सारे यूट्यूब चैनल थे जिस पे ये दिखाया गया था कि सिलेबस चेंज हो गया है, ये है अब की बार पेपर का लेवल अलग रहेगा, जैसा कि सिक्स टू टेंथ रहेगा टीजीटी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अब भी अगर ये सिक्स टू टेंथ के हिसाब से हम बात करें तो ये पेपर काफ़ी टफ लेवल का है। इसमें पूरा इलेवन ट्वेल्थ और हायर लेवल के भी कुछ क्वेश्चन हैं जो इसमें आए हैं, ठीक है। हाँ, लेकिन ये था कि मैंने जो एक वीडियो अपलोड की थी राम बिला रामबान क्लासेस, तो उसमें से मोस्टली एट्टी परसेंट पेपर कवर है, ठीक है। Thank you for watching.